Check this.
आज के वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले stemetil md, ondem tablet और फिर जो हमारा है ondem injection, इन तीनों में क्या Differences है और इन तीनों का कहाँ कहाँ पे यूज़ किया जाता है और कैसे यूज करते हैं और कितनी मात्रा में लेना है। तो hi everyone, welcome to medpharmacy, this is Rakesh. तो बात कर रहे थे हम उल्टी और चक्कर आने पर ली जाने वाली दवा stemetil md tablet और ondansetron tablets के बारे में। तो पहले देखते हैं हम stemetil md tablet tablet को। Stemetil md tablet के अंदर प्रोक्लोरपेराजाइन मेलेट जो कि एक्टिव मॉलिक्यूल्स है, ये पाया जाता है और ये md लगा हुआ है इसके अंदर, तो md that means mouth dissolving tablet. तो इसको पानी के साथ या तोड़कर नहीं खाना है। इस टैबलेट को जस्ट जीभ, जिसे हम टंग्स बोलते हैं, टंग के नीचे रखना है। उसके बाद ये अपने आप घुल जाएगी और अपना काम करना शुरू कर देगा। इसकी सबसे अच्छी बात यही है कि लोग इसे कई बार सफ़र के दौरान ले लेते हैं, एक जीभ के नीचे रख लिया और चल चल दिए। इससे वैसे व्यक्ति जिनको बस, कार, ऑटो में सफ़र करते वक्त वोमिटिंग या मोशन सिकनेस जैसी समस्याएं होती है, तो उनको ये लाभदायक है और लाभ पहुंचाता है। उसे चक्कर आना, उल्टी या फिर बस, कार में, ऑटो में नहीं आता। इसके यूजेज की बात करें तो ट्रेवलिंग के दौरान चक्कर आना, उल्टी या फिर गाड़ी में बैठ में बैठे तो कान में सिस टाइप की आवाज़ आती है, तो उस टाइम भी दे, दे सकते हैं हम, जिसे हम वर्टिगो बोलते हैं, जब कान में एक एकदम से सिस टाइप की आवाज़ आती है। या फिर माइग्रेन पेन, माइग्रेन पेन में भी हम इसे देते हैं। माइग्रेन पेन के दौरान जब वोमिटिंग होती है तो stemetil md tablet एक दे देते हैं, जिससे पेशेंट को आराम मिलता है। Stemetil md tablet एक न्यूरोट्रांसमीटर होता है, डी टू डोपामाइन रिसेप्टर को ब्लॉक करता है और जो कि ब्रेन तक सिग्नल को नहीं भेज पाता, इससे मतलब उल्टी जैसी समस्याएं रुक जाती है। तो इसे, तो ये डोपामाइन डी टू रिसेप्टर को ब्लॉक करता है और ब्रेन तक मैसेज नहीं जा पाता, तो लोगों को ये जो समस्याएं हैं मतली और ये उल्टी की समस्याएं रुक जाती है। अब प्रिकॉशंस की बात करें तो हम अल्कोहल के साथ नहीं ले सकते stemetil md tablet को। जॉन्डिस और मिर्गी में डॉक्टर की सलाह पर ही लें। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जॉन्डिस और मिर्गी में हम stemetil md tablet को डॉक्टर की सलाह पर ही लें। नॉर्मल कमजोरी में इसे दे सकते हैं हम। ग्लूकोमा की समस्या हो तो बिल्कुल ही ना दे। लीवर, किडनी और फिर प्रेग्नेंट वुमेन या फिर ब्रेस्ट फीडिंग मदर, इसे डॉक्टर की सलाह पर ही लें। और छोटे बच्चे की बात करें तो छोटे बच्चे को भी अपने मन से ना दे, इसे डॉक्टर की सलाह पर ही दें और दे भी तो आधा टैबलेट ही दें। अब बात कर रहे हैं ondansetron tablet और ondem injection के बारे में। तो ondansetron tablet हर प्रकार के उल्टी और चक्कर आने जैसी समस्याओं में दिया जाता है। Stemetil md tablet travelling के दौरान चक्कर आने पर ondansetron tablet ले सकते हैं। या मतलब हर टाइप की जो आपको उल्टी या फिर चक्कर आने जैसी समस्याएं होती है उसमें हम स्टेमिटिल ये क्या बोल रहे हैं हम ये ondansetron टैबलेट को दे सकते हैं। Stemetil md tablet में कुछ रिस्ट्रिक्शन था कि ये हम दे सकते हैं ट्रैवलिंग के दौरान या फिर माइग्रेन पेन के दौरान, और ये जो है टैबलेट हम दे सकते हैं, मतलब हर किसी को दे सकते हैं हर टाइप के, जैसे कि सर्जरी से पहले और सर्जरी के बाद भी अगर आपको वोमिटिंग आता है तो हम ondansetron टैबलेट दे सकते हैं। या फिर आपको ये जो समस्या है कीमोथेरेपी चलता है मतलब पेशेंट को, तो कीमोथेरेपी के दौरान भी लोगों को मतलब वोमिटिंग होता है तो हम उस दौरान भी हम ये क्या बोलते हैं ondansetron टैबलेट हम दे सकते हैं, और उस कीमोथेरेपी के बाद या कीमोथेरेपी से पहले। अब बात कर लेते हैं ondansetron टैबलेट की। तो ondansetron टैबलेट एक एंटी इमिटिंग ग्रुप की दवा है जो मुख्य रूप से सेरोटोनिन को ब्लॉक करता है और उल्टी और मतली की समस्या को दूर करता है। और ondem injection की बात करें तो ondem injection हम उस टाइम यूज करते हैं जब ondem, ondansetron टैबलेट काम नहीं करता है, तब हम ondem injection का यूज करते हैं। या फिर कहें तो नॉर्मल जैसे डायरिया हो गया है और डायरिया में आप मेडिसिन ले रहे हैं और काम नहीं कर रहा है तो हम ये ondem injection को हम फ्लूइड के दौरान भी, फ्लूइड के साथ भी देते हैं और ऐसे भी लगा सकते हैं। अब बात करें कि pregnancy में हम ondansetron टैबलेट को ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं, तो ondansetron टैबलेट को लेने से pregnancy में लेने से पहले आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। कुछ केसेस में देखा गया है कि बर्थ डिफेक्शन मतलब होता है pregnancy में, मतलब ये ondansetron टैबलेट लेने से, तो आप जब भी ले तो अपने डॉक्टर की सलाह पर ही ondansetron टैबलेट ले pregnancy के दौरान। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या इससे जुड़ी कोई भी जानकारी हो तो आप हमें इस व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज भी कर सकते हैं। So please like, share and subscribe the video. Thanks for watching the video. See you on next video. Bye.